हेलो स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में Break Even Analysis को डिस्कस करेंगे। तो देखिए, Break Even Analysis का मतलब आपको Break Even Point को एनालिसिस करना है। क्लियर है? अब Break Even Point होता क्या है? तो बेसिकली ये वो पॉइंट होता है जिस पॉइंट पे कंपनी को ना ही प्रॉफिट हो रहा होता है और ना ही लॉस हो रहा होता है। It means what कि एक ऐसा पॉइंट जहाँ पे आप जितना भी खर्चा कर रहे हैं, जो भी आप प्रोडक्शन में जितना भी खर्चा कर रहे हैं, आप उतना ही रेवेन्यू जनरेट कर रहे हैं, मतलब उतना ही सेल कर रहे हैं। दोनों चीज़ें इक्वल हो जा रही हैं। जैसे हम कहते हैं ना कि हमारे ना तो कोई प्रॉफिट हुआ ना ही लॉस, मतलब हमने जितना लगाया उतना ही हमें मिल गया, तो वो इक्वल हो गया। तो उसी पॉइंट को जहाँ पे ये इक्वल होता है ना, उसी पॉइंट को हम कहते हैं Break Even Point, राइट। अब इस पॉइंट को जब हम एनालिसिस करते हैं तो इससे हमें क्या मिलता है? इस पॉइंट को एनालिसिस करने की वजह से जो ऑर्गेनाइजेशन होती है, जो बिजनेस होती है, वो कंपनीज होती हैं, वो ये जान पाती हैं कि जो भी प्रोडक्ट या सर्विसेज वो बना रही हैं उसका जो भी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ रहा है, मतलब जितना भी खर्चा लग जा रहा है उसको बनाने में, क्या उनके पास वो एबिलिटी है कि वो उतना उस प्रोडक्ट या सर्विस से रेवेन्यू जनरेट कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। क्योंकि बट ऑब्वियस सी बात है, आप बिजनेस रन करते हो प्रॉफिट कमाने के लिए, तो अगर आपको ये पता चल जाए कि इस पॉइंट पे हमको ना प्रॉफिट होगा ना लॉस, मतलब इस पॉइंट तक हमें अपने बिजनेस को लगाना है, इसके आगे जब हम बढ़ेंगे तभी हम प्रॉफिट कमाएंगे, तो ये हमें जानना ज़रूरी होता है। और ये जानना हमें ये बता देगा कि ठीक है, इस पॉइंट का मतलब ये हो गया कि अब हम जितना भी खर्चा कर रहे हैं उतना तो हम रिकवर कर ले जाएंगे। तो ये जानना ज़रूरी होता है ऑर्गेनाइजेशन में कि आप जो भी खर्चा कर रहे हैं प्रोडक्ट को बनाने में, क्या आपका प्रोडक्ट या सर्विस उससे उतना रेवेन्यू जनरेट कर लेगा, क्या उसको पूरा मीट आउट कर लेगा। तो जब वो पूरा मीट कर लेता है, जिस अमाउंट में वो पूरा मीट आउट कर लेता है, वही अमाउंट हमारा Break Even Point या ब्रेक इवन अमाउंट कहलाता है। क्लियर है? उस पॉइंट को ही हम Break Even Point कहते हैं। अब ऑर्गेनाइजेशन में या एंटरप्रेन्योर को ऐसा करने की ज़रूरत क्यों पड़ती है, राइट right? मतलब क्यों ऑर्गेनाइजेशन या एंटरप्रेन्योर ऐसा करते हैं? तो बेसिकली ये जो आपका Break Even Point होता है ना, बहुत बड़े बड़े बिजनेस डिसीजन को लेने में हेल्प करता है। जैसे कि आपको प्राइस सेट करना है अपने प्रोडक्ट की या सर्विस की, तो आप उस इसी Break Even Point के बेसिस पे उसकी प्राइस सेट कर सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि इस अमाउंट में या इस प्राइस से तो खाली हम एक्सपेंस कवर कर पा रहे हैं, अगर मुझे प्रॉफिट कमाना है तो इससे ज़्यादा हमें लगाना होगा, इससे इतना परसेंट हमें एक्स्ट्रा करना होगा। तो प्राइस सेट करने में भी आपको ब्रेक इवन पॉइंट्स बहुत हेल्प करता है। इसके अलावा जब कॉम्पिटिटिव बिड्स होती हैं या फिर आप कोई लोन के लिए अप्लाई करते हैं, अब जैसे कॉम्पिटिटिव बिड्स का बताएं, जैसे टेंडर वगैरह लगना है, तो टेंडर वेंडर गवर्नमेंट के टेंडर वेंडर में क्या होता है कि भाई जिसकी लोवेस्ट प्राइस होती है उसको टेंडर मिल जाता है, पर लोवेस्ट प्राइस भी आप कितना लगाएंगे, लोवेस्ट प्राइस का भी एक लिमिट होगा ना। तो ऑब्वियस सी बात है, आप लोवेस्ट प्राइस प्राइस लगाने से पहले देखेंगे ना कि मेरा खर्चा जितना हो रहा है उतना रिकवर हो जाए, उसके बाद मुझे एक दो या दो तीन जितना भी आप प्रॉफिट सोच रहे हो उतना हो जाए, उस उस हिसाब से आप बिड लगाएंगे, प्रॉफिट का परसेंटेज कम करेंगे। लेकिन इसका मतलब ये थोड़ी ना कि टेंडर पाने के लिए आप अपनी कॉस्ट ही मीट आउट नहीं कर पा रहे हो, उससे कम की प्राइस लगा देंगे, ऐसा नहीं। तो कॉम्पिटिटिव बिड कितने की लगाई जाए, बोली कितने की लगाई जाए, उसमें भी आपको ब्रेक इवन काफ़ी हेल्प करता है। या लोन के लिए जब अप्लाई करते हैं तो वहाँ पे भी करता है। इसके अलावा आपकी गोल सेट करने के लिए, प्रॉफिट की प्लानिंग करने के लिए, इन सब के लिए break even analysis बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और इसीलिए हम break even analysis करते हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि अगर हम इसको एक ग्राफ से समझें कि break even analysis या break even point को हम ग्राफ पे कैसे शो करेंगे। ब्रेक इवन लेवल होता है, उसका क्या मतलब होता है कि उसमें टोटल जो आपका रेवेन्यू है वो टोटल एक्सपेंस के बराबर होगा, मतलब जितना पैसा आपने खर्च किया उतना आपको रेवेन्यू जनरेट हो जाएगी। क्लियर है? तो यहाँ पे हम एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस ले रहे हैं। एक्स एक्सिस को हम यूनिट्स दिखा दे रहे हैं कि कितनी यूनिट आप सेल कर रहे हैं, और वाई एक्सिस पे आपका रेवेन्यू और कॉस्ट हो जा रहा है कि कितना आपका लग रहा है। ठीक है, अब यहाँ पे जब हम जब इस तरह से हम अपनी बिजनेस को रन करते हैं और यूनिट बनाते हैं और सेल करते हैं, तो एक खर्चा होता है फिक्स्ड कॉस्ट जिसे हम कहते हैं। वो खर्चा ऐसा होता है कि अगर आप कुछ भी प्रोडक्शन ना करें फिर भी आपको वो खर्चा देना ही होगा, मतलब वो कॉस्ट तो लगनी लगनी, वो एक्सपेंस तो लगना ही लगना होता है, उसको हम कहते हैं फिक्स कॉस्ट। तो फिक्स कॉस्ट कभी भी जीरो से स्टार्ट नहीं होगा, मतलब यहाँ पे जैसे टेन और थाउजेंड इसके बीच से वो कभी भी स्टार्ट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो फिक्स्ड है, कुछ भी नहीं आप प्रोड्यूस कर रहे, यूनिट कोई भी सोल्ड नहीं करिए, फिर भी वो खर्चा तो उतना होगा। जैसे फैक्ट्री का रेंट, रेंट तो जाएगा ही, फैक्ट्री बंद पड़ी है तो भी आपको हर महीने रेंट देना पड़ेगा, तो वो क्या हो गया, फिक्स कॉस्ट। तो जैसे यहाँ पे हम मान लेते हैं कि टू थाउजेंड क्या हो गया आपका फिक्स कॉस्ट हो गया। क्लियर है? अब फिक्स कॉस्ट अगर टू थाउजेंड है तो हमारा टोटल कॉस्ट कैसे आता है? अब टोटल कॉस्ट का क्या मतलब, पूरा खर्चा। अब पूरे खर्चे में तो फिक्स्ड नेचर का ही खर्चा नहीं होगा, वेरिएबल नेचर के भी खर्चे होंगे। तो fixed plus fix cost plus variable cost is equal to क्या, टोटल कॉस्ट आता है। ठीक, अब हम यहाँ पे वेरिएबल कॉस्ट का ग्राफ नहीं बनाएंगे, पर हम टोटल कॉस्ट के यहाँ पे सीधे दिखाएं तो टोटल कॉस्ट कहाँ से शुरू होगी? क्या ये जो हमारा एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस जहाँ पे मीट आउट हो रहे हैं, जो पॉइंट है जो टेन और थाउजेंड के बीच में, क्या वहाँ से हमारा टोटल कॉस्ट स्टार्ट होगा? नहीं, क्योंकि टोटल कॉस्ट तो जीरो से हो ही नहीं सकता। जब फिक्स कॉस्ट दो हज़ार ऑलरेडी है तो इसका मतलब दो हज़ार की कॉस्ट तो हमेशा बनी रहेगी। अगर वेरिएबल वेरिएबल क्या होता है कि जब प्रोडक्ट आप बनाएंगे तो वो खर्चा होगा, आप नहीं बनाएंगे तो नहीं खर्चा होगा। तो वेरिएबल कॉस्ट प्रोडक्शन पे डिपेंड करता है, लेवल ऑफ एक्टिविटी पे डिपेंड करता है। अगर एक्टिविटी ज़्यादा होगी तो वेरिएबल कॉस्ट भी ज़्यादा होगा, एक्टिविटी कम होगी तो वेरिएबल कॉस्ट भी कम होगा। तो यस, अगर हम जीरो प्रोडक्ट बनाएंगे तो वेरिएबल कॉस्ट क्या रहेगा, जीरो रहेगा। ठीक, तो वेरिएबल कॉस्ट का जो ग्राफ जाता है वो यहाँ जीरो से स्टार्ट हो सकता है, लेकिन टोटल कॉस्ट का क्या ग्राफ जीरो से स्टार्ट होगा? कभी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि फिक्स कॉस्ट तो जहाँ पे ना उतना तो खर्चा होना ही होना है। तो टोटल कॉस्ट का जो हमारा ग्राफ होगा वो कहाँ से स्टार्ट होगा, टू थाउजेंड से स्टार्ट हो जाएगा। क्लियर है? तो इस टोटल कॉस्ट में हमारा fix cost plus variable cost दोनों मिक्स है, तो दोनों को मिला के हमारा यहाँ से शुरू होगा। क्योंकि दो हज़ार से क्यों शुरू हो रहा है, क्योंकि वेरिएबल कॉस्ट जीरो भी रहेगा तो भी फिक्स कॉस्ट दो हज़ार तो होने ही होने हैं ना, ये खर्चा तो लगने लगना है, इसलिए टोटल कॉस्ट का यहाँ से जाएगा। ठीक, अब हमारा फिक्स कॉस्ट ये हो गया, टोटल कॉस्ट ये हो गया। अब हम अगर इसको यूनिट को बनाएंगे और हम सेल करेंगे तो हमारा सेल कैसे जाएगा, भाई जितना ज़्यादा आप प्रोडक्ट बनाते जाएंगे उतनी ज़्यादा आपको रिवेन्यू होती जाएगी, है ना। तो वो हमेशा आ, कैसा ट्रेंड रहेगा उसका, हमेशा अपवर्ड ट्रेंड में रहेगा।
आपके रिवेन्यू का ग्राफ जो होता है। सो ये हमारा रिवेन्यू बन गया। जब दस यूनिट करेंगे तो थाउजेंड का बना, फिर ट्वेंटी अगर करेंगे तो टू थाउजेंड, मतलब अगर हम मानते हैं कि एक यूनिट हंड्रेड रुपीज़ की आप सेल कर रहे हो या उसका हंड्रेड कॉस्ट आ रहा है, तो उस हिसाब से टेन थाउजेंड पे आपका टेन टेन यूनिट्स पे आपको थाउजेंड मिलेगा, ट्वेंटी यूनिट्स पे आपको टू थाउजेंड मिलेगा। तो जब आप इस तरह से पूरा मैच करते जाएंगे तो रिवेन्यू का ग्राफ कैसे जाएगा, अपवर्ड ट्रेंड में चलता चला जाएगा। ठीक, अब ध्यान से देखिएगा, टोटल कॉस्ट आपका जो पिंक लाइन में दिख रहा है ये टोटल कॉस्ट हो गया और रिवेन्यू आपकी यहाँ पे है, ठीक है, ब्लू लाइन में आपकी रिवेन्यू दिख रही है। तो हमें क्या हमें क्या पता है कि Break Even Point क्या होता है। Break Even Point वो पॉइंट होता है जहाँ पे आपका पूरा खर्चा और जो रिवेन्यू आपकी हो रही है वो पूरी बराबर हो जाती है, मतलब इक्वल हो जाती है। तभी तो हम कहेंगे कि ना ही प्रॉफिट हुआ ना ही लॉस हुआ। तो इस पॉइंट पे यहाँ पे हमारा Break Even Point कौन सा होगा, जिस पॉइंट पे रिवेन्यू कर्व और टोटल कॉस्ट एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं, ठीक है, जिस पॉइंट पे कट रही हैं वो हमारा Break Even Point हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमारा क्या हो रहा है कि Break Even Point बन गया, क्योंकि टोटल कॉस्ट और रिवेन्यू यहाँ पे इक्वल हो जा रही है, इस पॉइंट पे इक्वल हो रही है, जितना खर्चा किया उतना ही हमारा रिवेन्यू बन के आ रहा है। अगर हम इसको मिक्स मतलब मैच करके पूरा ग्राफ टाइप का देखते हैं तो देखिए थ्री थाउजेंड और थर्टी यूनिट्स, मतलब अगर थर्टी यूनिट्स हम सेल करते हैं तो हमें रिवेन्यू थ्री थाउजेंड की आएगी। It means ये जो थ्री थाउजेंड है वो हमारा क्या बन गया, total cost, fix cost variable cost को मिला के थ्री थाउजेंड लग रहे थे और थर्टी यूनिट से उतना हमारा रिकवर हो गया, ठीक है। तो ये क्या हो गया, हमारा वो पॉइंट हो गया जिस पॉइंट पे ना ही हमें प्रॉफिट हुआ और ना ही हमें लॉस हुआ। क्लियर। अब जो हमारा टोटल कॉस्ट और रिवेन्यू का आप ग्राफ देख रहे हैं, यहाँ पे कर्व देख रहे हैं, लाइन देख रहे हैं, तो ये देखिए टोटल कॉस्ट आपकी नीचे है, ऊपर साइड में देखेंगे और रिवेन्यू ज़्यादा है, इसका मतलब इसके बीच का गैप हमारा क्या बन जाएगा, प्रॉफिट बन जाएगा। कैसे, रिवेन्यू ज़्यादा हो रही है और टोटल कॉस्ट कम है, खर्चा कम रिवेन्यू ज़्यादा, तो Break Even Point से जब आगे बढ़ते हैं तो हमारा क्या होता है, प्रॉफिट होता है, क्योंकि इस पॉइंट तक तो कोई प्रॉफिट नहीं है, पर इस पॉइंट से अगर आगे आपने सेल की तो बट ऑब्वियस सी बात है आप क्या कमाएंगे, प्रॉफिट कमाएंगे। तो टोटल कॉस्ट में से टोटल कॉस्ट कम है और रिवेन्यू हमारी ज़्यादा है, तो इसलिए हमारा क्या हो गया, प्रॉफिट। वहीं पर अगर आप यहाँ पे देखेंगे टू थाउजेंड और जो नीचे का मतलब पॉइंट से नीचे की लाइन है वो हमारा लॉस को डिनोट करेगी। कैसे डिनोट करेगी, क्योंकि यहाँ पे दिख रहा है कि टोटल कॉस्ट जो है मतलब हमारी जो पिंक लाइन है वो ज़्यादा है और जो हमारी रिवेन्यू है वो कम है, तो खर्चा ज़्यादा और रिवेन्यू कम, तो it means what कि हमारा हम लॉस में। तो Break Even Point के नीचे आप क्या आते हैं, लॉस में आते हैं, और Break Even Point के ऊपर में आप क्या रहते हैं, प्रॉफिट में रहते हैं। Is it clear? तो ये हमारा क्या हो जाता है, पूरा का पूरा ग्राफ हो जाता है, जिसके बेसिस पे हम क्या समझ पाते हैं कि ये हमारा पॉइंट या इतनी यूनिट्स हमारी Break Even Point कहलाएगी। और जब हमें ये पता रहेगा तो हम उतना प्रोडक्शन करके उतनी यूनिट को सेल करके हम एटलीस्ट अपने एक्सपेंसेस को मीट आउट करेंगे और उससे ज़्यादा जितना भी रहेगा वो हमारा प्रॉफिट हो जाएगा। अब ये पॉइंट ये जो है कि कहाँ पे कितना प्रोडक्ट बनाएं तो हमारा ब्रेक इवन है, उससे ज़्यादा बनाएंगे तो प्रॉफिट होगा, ये कैसे पता चलेगा, इसको फॉर्मूला से भी हम देख सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि ब्रेक इवन लेवल को कैलकुलेट करने के फॉर्मूले को हम यहाँ पे देखेंगे। अगर आपको यूनिट्स में पता करना है कि कितनी यूनिट्स प्रोवाइड प्रोड्यूस की जाए जिसको हम Break Even Point कहेंगे या ब्रेक इवन यूनिट्स कहेंगे कि भाई इतने पे कोई लॉस नहीं कोई प्रॉफिट नहीं है, तो उसे कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो उसे कैलकुलेट करने का जो फॉर्मूला दिया गया है वो है आपका फिक्स कॉस्ट, क्योंकि ये तो आपको रिकवर करनी करनी है, तो fix cost divide by contribution per unit, ये कैलकुलेट करते ही हमें क्या मिल जाती है, पर यूनिट आपकी break even point clear हो जाती है, मतलब कितना यूनिट आपको प्रोड्यूस करना है जहाँ पे आपको लॉस नहीं होगा, प्रॉफिट नहीं होगा। अब कंट्रीब्यूशन कैसे आता है, तो कंट्रीब्यूशन का मतलब होता है सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट। देखिए इसका एक बहुत सिंपल सा फॉर्मूला होता है कि सेल्स लिखते हैं, सेल्स में से वेरिएबल कॉस्ट को लेस करते हैं तो कंट्रीब्यूशन आया, और कंट्रीब्यूशन में से जब हम फिक्स कॉस्ट को लेस कर देते हैं तो हमारा प्रॉफिट आ जाता है, जिसको हम generally E B I T भी बोलते हैं, तो प्रॉफिट आ जाता है। तो अब हमको बस इसी चीज़ को याद रखना है कि कंट्रीब्यूशन में से फिक्स कॉस्ट करेंगे तो प्रॉफिट आ जाएगा, और इसी के बेसिस पे हम इसमें कई फॉर्मूले फ्रेम हो जाते हैं हमारे। क्लियर है? अगर हमको ब्रेक इवन पॉइंट्स को रुपीज़ में कैलकुलेट करना है, मतलब कितने रुपए का हमको प्रोडक्शन करना चाहिए, कितने रुपए की हमें सेल करनी चाहिए कि जिससे हमें ना ही प्रॉफिट हो ना ही लॉस हो, अगर उससे कैलकुलेट करना हो तो उसके लिए क्या फॉर्मूला बनाया गया कि आप अपनी फिक्स कॉस्ट को देखिए और डिवाइड कर दीजिए उसको पी वी रेशियो से। ठीक है, पी वी रेशियो का मतलब होता है प्रॉफिट वॉल्यूम रेशियो। ठीक, प्रॉफिट मतलब कंट्रीब्यूशन और वॉल्यूम मतलब सेल्स। तो पी वी रेशियो का क्या मतलब हो गया, कंट्रीब्यूशन डिवाइड बाई सेल्स। तो fix cost divided by P V ratio करना होता है। अब आ, इसके लिए पी वी रेशियो का फॉर्मूला हमने बता दिया, कंट्रीब्यूशन डिवाइड बाई सेल्स। अगर इसको हमको किसी और तरीके से लिखना हो तो हम कैसे कर सकते हैं, fix cost divide by P V ratio की जगह क्या लिख देंगे, कंट्रीब्यूशन डिवाइड बाई सेल्स, और रेसिप्रोकल कर देंगे तो रेसिप्रोकल करते ही हमारा क्या बन जाएगा, fix cost multiply by sales divided by क्या आ जाएगा, कंट्रीब्यूशन। अब या तो हम कंट्रीब्यूशन लिखें या लिख दें सेल्स माइनस वेरिएबल कॉस्ट। तो इस आपके पास जो भी डेटा अवेलेबल होंगे एग्जाम्स में उसके बेसिस पे आप फॉर्मूला कैलकुलेट कर सकते हैं। पर इन जनरली ये सारी चीज़ें इनके थ्रू हम अपनी ब्रेक इवन यूनिट्स को रुपीज़ में उसको कैलकुलेट कर लेते हैं। क्लियर है? तो हमने ग्राफ भी देख लिया और फॉर्मूला भी देख लिया। अब एक कॉन्सेप्ट आता है Margin Safety. नाम से क्लियर है कि किस मार, कितनी मार्जिन में आप सेफ हैं, है ना। तो बट ऑब्वियस सी बात है कि break even point तो आपको ये बता रहा था कि भाई यहाँ पे कोई कुछ लॉस नहीं है, सब कुछ ठीक ठाक है, जितना कमाया उतना वो खर्च भी हो गया, सब बराबर है, ठीक। पर अगर इससे ज़्यादा आप करते हैं तो आप सेफ एंड साइड चल रहे हैं, है ना। तो Margin Safety भी कैलकुलेट करते हैं। तो बेसिकली ये होता क्या है, तो ये होता है कि आपका जो ब्रेक इवन सेल्स है और आपकी जो एक्चुअल सेल्स है, दोनों के बीच के डिफरेंस को ही हम क्या कहते हैं, Margin Safety. क्लियर है? अगर आपकी actual sales break even sales से ज़्यादा है तो Margin Safety बहुत अच्छी है, पॉजिटिव है, हाई है। अगर ब्रेक इवन सेल्स से कम आपकी एक्चुअल सेल्स हो रही है, मतलब आप तो गड़बड़ है, ब्रेक इवन सेल्स तो कहता है ना कि ना प्रॉफिट ना लॉस, उससे कम आप सेल कर रहे हैं, इसका मतलब आप तो लॉस में जा रहे हैं, तो लो Margin Safety हो जाता है। ठीक है, तो ये कैलकुलेट करने के लिए सिंपल सी चीज़ है कि ब्रेक इवन पॉइंट से जितना भी ज़्यादा आपका सेल हो रहा है, एक्चुअल सेल जो भी हो रही है ब्रेक इवन पॉइंट से जितना भी ज़्यादा, वो आपका Margin Safety का एरिया बन जाता है, वो Margin Safety बन जाती है। क्लियर है? तो यहाँ पे ये जो Margin Safety है बेसिकली वो क्या हो गया, एक फाइनेंशियल रेशियो हो जाता है जो ये बताता है कि कंपनी की एक्चुअल प्रॉफिट उनके फिक्स्ड और वेरिएबल कॉस्ट को रिकवर करने के बाद कितनी है। क्योंकि ब्रेक इवन हमें कहता है कि टोटल कॉस्ट रिकवर हो गई, ब्रेक इवन पॉइंट तो यही कह रहा कि जितना भी आपने कमाया उससे आपका पूरा खर्चा मीट आउट हो गया, टोटल कॉस्ट रिकवर हो गई। टोटल कॉस्ट का क्या मतलब था, फिक्स्ड और वेरिएबल दोनों। तो ये ऑब्वियस सी बात है कि रेशियो हो गया आपका Margin Safety, जो आपको बता रहा है कि आपका एक्चुअल प्रॉफिट जो है वो आपके सारे खर्चों को, फिक्स्ड और वेरिएबल सारे खर्चों को कवर करने के बाद इतना प्रॉफिट आपने कमाया है, ठीक। तो Margin Safety का जो फॉर्मूला इन जनरल बताया जाता है वो क्या हो गया, actual sales minus break even sales, ठीक। अगर आपका लो Margin Safety है, लो Margin Safety जैसे हमने बताया कि आपने ब्रेक इवन सेल्स से एक्सीड नहीं, उससे कम किया है तो सेल किया है, मतलब बेयरली एक्सीड्स आपका, मतलब ऑलमोस्ट नील के बराबर आपकी सेल एक्सीड कर रही है, है ना। तो उस केस में क्या हो गया, लो Margin Safety हो गया, है ना। और ये कंपनी के लिए बहुत बड़ा रिस्क हो जाता है, क्योंकि ये ये कह रहा है कि आपका ब्रेक इवन लेवल जितना है, जितना प्रोडक्ट बना के आप एक सेफ जोन में रहते हैं, आप उससे भी कम उससे भी कम आपका सेल हो रही है। तो ये तो फिर प्रॉब्लम टाइम हो जाता है कंपनी के लिए कि जिससे कि वो अपने फिक्स कॉस्ट के खर्चों को भी रिकवर कर पाए, है ना। वेरिएबल तो छोड़िए, फिक्स कॉस्ट के भी खर्चे वो रिकवर करने की कंडीशन में नहीं बचती है, ठीक है। तो अगर हम इसको ग्राफ पे देखते हैं तो Margin Safety हमारा कहाँ पे दिखेगा, यहाँ पे दिखेगा, वो सेम ग्राफ हमारा है। तो मान लीजिए यहाँ पे कैसे हुआ, यहाँ पे कि थर्टी यूनिट हमारी क्या थी, ब्रेक इवन सेल्स थी, और मान लीजिए हमारी कंपनी ने सिक्सटी यूनिट सेल कर दी, तो एक्चुअल सेल कितनी हुई, सिक्सटी यूनिट्स की, और ब्रेक इवन सेल्स क्या हुई, थर्टी यूनिट्स की। तो जितना भी ब्रेक इवन से ज़्यादा हमने सेल की, एक्चुअल और ब्रेक इवन के डिफरेंस को ये हम क्या कहते हैं, Margin Safety. तो ये हमारा क्या बन जाएगा, Margin Safety का एरिया बन जाता है। क्लियर है? सो I think आपको Margin Safety और Break Even Point दोनों का ही कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, और हम क्यों एनालिसिस करते हैं वो चीज़ें भी क्लियर हो गई। So wish you all the best, thank you so much.